Hello students, welcome to the class. और आज हम डिस्कस करेंगे Screw Gauge को, ठीक है। और ये टॉपिक हमारे चैप्टर टू मेजरमेंट से रिलेटेड है और आज हमारा लेक्चर नंबर जो है वो थर्टीन है। तो आइए इसको डिस्कस करते हैं। Screw Gauge, अगर हम डेफिनेशन को देखें तो डेफिनेशन में जो है वो हमारे पास है कि it is an instrument that can be measure small length thickness. Screw gauge जो होता है आपका किसी भी ऑब्जेक्ट की थिकनेस जो है वो मेजर करने के लिए यूज़ होता है। ये जो है वो जहन के अंदर रखें, थिकनेस, ठीक है। थिकनेस मीन्स जो किसी ऑब्जेक्ट की आ, मोटाई होती है, ठीक है, उसको हम कहते हैं थिकनेस। लेकिन थिकनेस कितनी होनी चाहिए? Correctly up to zero point zero zero one millimetre और up to three place of decimals, ठीक है। ये आपका जो Screw Gauge होता है ये zero point zero zero one millimetre तक जो है वो आपके आ, किसी भी ऑब्जेक्ट की जो है वो थिकनेस करेक्टली मेजर कर सकता है, ठीक है। अब आप खुद समझ सकते हैं कि zero point zero zero one millimetre बहुत ही जो है वो एक छोटा वैल्यू है और ये उन ऑब्जेक्ट्स का होगा जो बहुत ही छोटे होते हैं, जैसे आपके नट्स होते हैं छोटे छोटे बारीक, उनकी जो थिकनेस होती है वो बहुत ही छोटी होती है। तो जो मैकेनिकल्स इंजीनियरिंग में इसका जो है वो बहुत यूज़ होता है, ठीक है। तो इसमें लेंथ कितनी होनी चाहिए, thickness that is about zero point zero zero one millimetre तक ये जो है वो क्या कर सकता है, थिकनेस। लेकिन जो पिछली टॉपिक में हमने वर्नियर कैलिपर पढ़ा था, वर्नियर कैलिपर जो है वो लेंथ मेजर कर सकता था अप टू zero point zero one millimetre तक, ठीक है। लेकिन Screw Gauge क्या करता है, ये थिकनेस मालूम करता है, कितनी जो है वो कम से कम कितनी जो है वो थिकनेस मेजर कर, कर सकता है, zero point zero zero one millimetre, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो स्लाइड पे चल, चलते हैं। स्क्रू जो गेज होता है, why we call it screw gauge, हम इसको Screw Gauge जो है वो क्यों कहते हैं, ठीक है। Because it is consist of screw to move forward and backward to fix the object, ठीक है। इसके अंदर जो होता है वो आपका एक स्क्रू यूज होता है, इसके लिए हम इसको क्या कहते हैं, Screw Gauge कहते हैं, ठीक है। मैं आपको यहाँ पे जो है वो रिप्रेजेंट करवाता हूँ।
हाइलाइटर सिलेक्ट करता हूँ, हाइलाइटर, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है आपका, ये जो है पोर्शन स्क्रू का है, यहाँ पे ऊपर लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो स्क्रू हम इसके अंदर यूज़ करते हैं, इसी वजह से ही हम इसको जो है वो Screw Gauge कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो हम स्लाइड पे जाते हैं। उसके बाद है why we use screw gauge, हम Screw Gauge जो है वो क्यों यूज़ करते हैं, ठीक है। We can not measure very small thickness with metre scale, centimetre scale और वर्नियर कैलिपर, ठीक है। तो जो हमारी थिकनेस होती है, अ, जो ऑब्जेक्ट्स बहुत ही, अ, छोटी साइज़ के होते हैं उनकी थिकनेस जो होती है हम, अ, मीटर स्केल से या सेंटीमीटर स्केल से या जो है वो वर्नियर कैलिपर से मालूम नहीं कर सकते। इस वजह से हम Screw Gauge का यूज़ करते हैं। तो जो हमारे छोटे ऑब्जेक्ट्स होते हैं हम करेक्टली उनकी थिकनेस जो होती है वो मालूम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नोट में भी लिखा हुआ है, note for small thickness up to 0.00, uh, millimetres we use screw gauge. Jin objects की जो थिकनेस होती है वो 0.001, अ, मिलीमीटर तक होती है, वो हम करेक्टली जो है वो Screw Gauge से मालूम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इसके जो पार्ट्स होते हैं हम उनको जो है वो, अ, डिफाइन करेंगे, ठीक है। तो Screw Gauge के जो पार्ट्स होते हैं उनमें जो फर्स्ट पार्ट आता है वो आता है यू शेप्ड मेटल फ्रेम, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आपका यू शेप्ड मेटल फ्रेम है, मैं यहाँ पे इसको इंडिकेट कर रहा हूँ, ये आप देख रहे हैं यू शेप्ड मेटल फ्रेम, ये यू की तरह है, ठीक है। ये हम जो है वो इसके अंदर क्यों जो है वो यूज़ करते हैं, ताकि हम ऑब्जेक्ट को इजीली होल्ड कर सकें, इसलिए हमने इसको जो है वो नीचे की तरफ जो है वो, अ, पुश कर दिया है। अगर ये ऊपर की तरफ या इधर जो है होता तो ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो छोटे बड़े होते हैं, तो हम उनको इजीली यहाँ पे होल्ड अप करने में हमें क्या आएगी, डिफ़िकल्टी आएगी। तो इसका जो फर्स्ट पार्ट होता है वो ये होता है कि इसके अंदर एक यू शेप्ड क्या होता है, मेटल का जो होता है फ्रेम होता है, ठीक है। उसके बाद इसका जो सेकंड पार्ट होता है वो होता है फिक्स्ड स्टड, ठीक है। इसमें एक्चुअली जो फिक्स्ड स्टड है मीन्स आपका ऐसा हिस्सा जो मूव ना करे, ठीक है। तो यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है स्टड, मैं इसको, अ, नोट करवाता हूँ। ये आपका स्टड है, ये मूव नहीं करता, इसकी ये जो साइड है स्टड ये मूव नहीं करती, और यहाँ पे हम बीच में क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट को होल्ड करते हैं, तो स्टड जो होता है वो मूव नहीं करता। ये भी इसका जो है वो Screw Gauge का क्या है, अ, पार्ट है हमारा, ठीक है। उसके अलावा जो इसका थर्ड पार्ट है that is movable stud, ठीक है।
मूवेबल स्टड जो होता है वो आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये आपका जो बी पोर्शन है ये that is movable stud कहलाता है। ठीक है, ये जो है वो बैक एंड फोर्थ जो होता है, आगे पीछे क्या होता है, मूव होता है। ठीक है, ये ऐसे जो है वो आगे पीछे की तरफ मूव हो सकता है, इस वजह से हम इसको क्या कहते हैं, मूवेबल स्टड कहते हैं। ठीक है, उसके जो है इसके नेक्स्ट जो है पार्ट पे जाते हैं हम, तो उसके बाद जो फोर्थ इसका मेन पार्ट है that is main scale. जिस तरीके से हमने वर्नियर कैलिपर में पढ़ा था main scale and vernier scale, इसी तरीके से ही Screw Gauge में भी जो होता है आपका, अ, होता है मेन स्केल। ठीक है, तो मेन स्केल यहाँ पे जो है वो आपका लिखा हुआ है, ये आपका मेन स्केल है जिसको मैं हाईलाइट कर रहा हूँ येलो कलर से। ठीक है, तो ये मेन स्केल होता है और ये मूव नहीं करता। ठीक है, ये भी क्या होता है, फिक्स होता है। ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, मेन स्केल। और इसकी जो रीडिंग होती है वो भी आपकी, अ, मिलीमीटर्स में होती है, एम एम में होती है। और एम एम जो होता है वो आपको हम इसको हम कहते हैं मिलीमीटर्स। ठीक है, उसके अलावा इसका जो फिफ्थ पार्ट है that is circular scale. ठीक है, तो अगर हम सर्कुलर स्केल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Screw Gauge के पार्ट्स में सर्कुलर स्केल आता है वो ये आपका यहाँ पे लिखा हुआ है सर्कुलर स्केल। ठीक है, तो ये जो आपका सर्कुलर स्केल होता है, अ, Screw Gauge का, ये क्या करता है, ये मूव करता है, ये, अ, कंप्लीटली सर्कुलर जो है वो मूव, अ, करता है, तो इसीलिए हम इसको क्या कर, कहते हैं, सर्कुलर स्केल। और इसमें जो आपकी रीडिंग होती है वो भी, अ, ग्रेजुएटेड होती है मिलीमीटर्स के अंदर, एम एम के अंदर, और एम एम को हम रिप्रेजेंट करते हैं मिलीमीटर्स के अंदर। ठीक है, मिलीमीटर्स के अंदर हमारी ग्रेजुएशन क्यों है, हमारा स्केल क्यों है, क्योंकि हमारी जो थिकनेस होती है वो बहुत ही लीस्ट होती है, छोटे से छोटी होती है, इसलिए हमारा जो स्केल होता है वो मिलीमीटर्स में होता है। उसके बाद हम इसके सिक्स नंबर पार्ट पे आते हैं, वो होता है इसका ड्रम। ठीक है, तो Screw Gauge में एक ड्रम भी यूज़ होता है, ये इसका जो है हैवी पार्ट होता है। ठीक है ना, ये इसका क्या होता है, एक हैवी पार्ट होता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, अ, थिम्बल, थिम्बल को भी जो है वो एक्स्ट्रा नाम है, इसको हम ड्रम भी कहते हैं, थिम्बल और ड्रम। ठीक है, तो यहाँ पे थिम्बल लिखा हुआ है, आप इसको ड्रम भी जो है वो कह सकते हैं। ड्रम हम इसलिए कहते हैं क्योंकि ये आपका एक ड्रम की तरह होता है इन अ सर्कुलर शेप। ठीक है, और इसमें जो है वो ज़्यादा जो है वो ये हैवी होता है और ये होल्ड करने के लिए जो है वो ज़्यादातर क्या होता है, इस्तेमाल होता है Screw Gauge के अंदर। उसके बाद इसका जो सेवन पार्ट है वो है रिचेट। ठीक है, तो ये किस काम में आता है? ये इसका बिल्कुल जो है Screw Gauge की जो एंडिंग पॉइंट होती है यहाँ पे होती है। ये एक जो है वो नट की तरह होता है और इससे जो है हम इसको क्या करते हैं, हाथ से बाय हैंड क्या करवाते हैं, रोटेट करवाते हैं। इसको हम क्या करवाते हैं, रोटेट करवाते हैं। और रोटेट करने की वजह से जो यहाँ पे आपका स्क्रू लगा हुआ है ये इधर जो है वो फॉरवर्ड या बैकवर्ड जो होता है वो मूव होता है। ठीक है, तो ये था आज की आपकी सिंपल टॉपिक Screw Gauge. इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के अंदर जो है हम नेक्स्ट जो है वो टॉपिक को डिस्कस करेंगे। अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको क्वेश्चन है तो आप इनबॉक्स कर सकते हैं।